हेलो स्टुडेंट्स बच्चों आज हम कंप्पिटर का लेशन 5 पढ़ेंगे जिसका नाम है CPU ठीक है अब CPU का पूरा नाम हम सबको पता है central processing unit क्या नाम होता है इसमें इन्पुट डिवाइस से कंप्पिटर को दिया गया डाटा सबसे पहले CPU में जाता है यहीं कि जो भे इन्पुट डिवाइस है उनके द्वारा हम जो भी डाटा देते हैं कंप्पिटर के अंदर सबसे पहले कहां जाता बच्छो CPU के अंतर ठीक है CPU डाटा को संग्रह व प्रोसेस करता है यानि की CPU जो भी हम डाटा देंगे उसको स्टोर करके प्रोसेस करता है तता उसके बाद हमें अपनी स्क्रीन पर यानि की monitor के इस्क्रीन पर हमको output दिखाता है ठीक है और CPU जो कंपिटर के सभी डिवाइस है वो चाहे इंपुट हो या आउटपुट हो उन सब को नियंत्रित करता है यानि की कंट्रोल करता है यह सेकंड पार्ट है यह बोलते हैं इसका सोटकूर्ट और फूल फरंब हो जाेगा और्थमेटिक लौजिक यूनिट थाड़ पार्ट है अन तीन पार्ट के ऊपर ही टाउपार करता है control unit input को प्राप्त करता है और इसे memory में store करता है यहनि कि control unit क्या करता है जितनी भी हम computer के अंदे क्रियाएं करते हैं उनको नियंतरित करता है और जो भी हम input computer में input करते है data उसको memory में store करने का काम control unit का होता है ठीक है इसके लावा second part arithmetic and logic unit यह क्या करता है computer में जितने भी होने वाली गणित से सम्मधित कि रहा है यहां कि गणितियों कि रहा है चोड़ना घटाना गुणा भाग और किसी तार्किक चीज़े तुल्ला करना इन सभी काम को arithmetic logic unit computer में करता है cp कहनता है अगला पाट है memory तो memory एक औस्थाई storage है जहां cpu वर्तमान सूचना या data को process या संग्रहित करता है कोई भी हम input डालते हैं तो पहले computer में जाके store होता है उसके बाद cpu उसके उपर process करता है अब memory यहां पर दो टाइप की दी गई है पहली है internal memory और external memory यानि कि आंतरिक memory और बाहिर memory ठीक है तो सबसे पहले देखेंगे आंतरिक memory के बारे में आंतरिक memory एक और स्थाई या volatile होती है computer को बंद करने पर यह संग्रहित सूचना या जनकारी को मिटा देती है यह जो आंतरिक memory है इस टकी memory हो थी कि हमने कोई भी data input किया ठीक है अगर हम बीना उसको save किये computer को shutdown कर देते हैं computer को बंद कर देते हैं तो वो जो सूचना होगी जो data होगा उसको क्या वो memory मिटा देगी ठीक है यानि कि यह store करके नहीं रखती है जब तक हम इसको बोले नहीं अब यहां दो प्रकार की memory है इसमें भी दो टाइप की memory होती है internal memory के अंदर पहली है random access memory जिसको हम RAM बोलते हैं and second है read only memory यानि कि ROM बोला जाता है इसको shortcut form में ठीक है तो सबसे पहले देखते है random access memory क्या है RAM एक और स्थाई memory है जो processing के दौरान और स्थाई storage के रूप में कार करती है यानि कि जब process हो रहा है जो भी data computer process कर रहे है इंपूट कर रहे है उसके दौरान यह memory पर करती है RAM के गुण क्या क्या होते है तो RAM read write memory यानि कि पढ़ने और लिखने की read write memory होती है computer इससे data read करता है या इसमे data सेंग रही तरफा परवर्थित करता है RAM और स्थाई memory है ठीक है तो यह इसके दो गुण हो गए second आता है read only memory यानि कि memory की इस भाग में निर्देश यानि कि जो भी information computer में input करते हैं इस्थाई रूप से संगरहित होता है यानि कि यहाँ पर अगर हमने एक बार save कर दिया तो हमें यहाँ पर वो save ही मिलेगा ठीक है आता है इसके data को परिवर्थित नहीं किया जा सकता है यानि कि यहाँ पर जो भी एक बार data इस्थाई रूप से save होगे उसको हम change नहीं कर सकते इसे cable पढ़ ही सकते हैं ठीक है read only memory में जो भी एक बार data save कर देंगे उसको हम change नहीं कर सकते उसको save पढ़ा जा सकता है और जो रैम के अंदर गुण क्या है कि उसको हम read भी कर सकते हैं और write भी कर सकते हैं यानि कि save पने बाद हम उसको पढ़ा भी सकते हैं और साथ में अगर कुछ change करना हो तो हम change भी कर सकते हैं ठीक है रोम के गुण यह स्थाई निर्देशों को संगरीद करके रखती हैं जिने computer के निर्मान के समय record किया जाता है ठीक है रोम को केवल पढ़ा जा सकता है यह स्थाई memory यानि कि सिर्फ इसको केवल पढ़ सकते हैं इसको write नहीं कर सकते हैं अब second part है बाहे memory यानि कि external memory यह CPU में बाहर से जोड़ी जाती यानि कि CPU के अंदर हम बाहर से जिन memories को लगाएंगे वो external memory होंगे इसका प्रयोग secondary storage के रूप में होता है ठीक है जैके secondary storage memories जैसे कि man memory और स्थाई होती है जो computer बंद करने के बाद डाटा को मिटा देती है डाटा को स्थाई रूप से बाद में परियोग करने के लिए जिन device हो में संगरहित करते हैं उन्हें secondary storage device कहता है ठीक है जैसे हमने पढ़ा अभी पीछे की जो आंत memory हो क्या करती है डाटा को computer बंद होने के बाद मिटा देती है लेकिन जब हम कोई भी data computer में work करते हैं तो इसको हम किसी फाइल में saree- governments, hultics में, cd में, DVD में जब या फिर pan drive में इन सब चीज में मैं उसको store करते हैं ठीक है उसका हम सेभ करते हैं तो ये secondary storage device होता है अगर हमicus में एक बार जो हमारा data उसको हम save कर देंगे तो हम उसको जब भी हमें जवत पड़ेगी हम उसको use कर सकते हैं उसको हम पढ़ सकते हैं ठीक है अब secondary stories के गुण क्या क्या है तो यह read वा write दोनों पर कारे करती है यह इस्थाई stories भी है जो computer को बंद करने पर संगरी डाटा को नहीं मिटाते हैं जानी कि अगर हमने इसमें एक बार file लिया data save कर दिया चाहे computer बंद हो जाए या फिर हम उसको बंद करके दुबारा open करें तब भी वो data नहीं मिटेगा secondary stories device बिभिन परकार के होते हैं इसके यह जो memory वाला हिसा यह बहुत ही main part होता है CPU का क्योंकि CPU इसी के according काम करता है अगर CPU के अंदर memory नहीं होगी तो computer कोई भी काम नहीं कर पाएगा क्योंकि वो data को store नहीं कर पाएगा हम इसमें कुछ लिखनी पाएंगे तो इसलिए computer के अंदर जिए computer क्या होता है बच्चो memory होता है ठीक हो तो यह लेस ना देंगे तो